Hello everyone, welcome back to Parcham. I am Pooja. India's historical figure series में अगला हमारा जो टॉपिक है वो है Dr Rajendra Prasad. देखिए, दो प्रकार के पर्सन हैं, एक है बाबू और एक है बाप, बापू। तो बापू के बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कशन कर लिया है। बापू मतलब मैं महात्मा गांधी जी के बारे में बात कर रही हूँ। तो इनके दो पार्ट आए थे, पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट वन में मैंने आपको बताया है जब महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका में थे तब उन्होंने क्या-क्या काम किए, और सेकंड नंबर का पार्ट जो है वो गांधी एरा है 1915 से लेकर 1947 तक। तो दोनों पार्ट्स जो है वो मैंने अपलोड कर चुकी हूँ और वो प्लेलिस्ट पे अवेलेबल है, आप उन्हें देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे बाबू के बारे में। अगर आप लोग बापू की आइडियोलॉजी को समझते हैं, अगर आप गांधीवादी विचारधाराओं को समझते हैं, तो सिमिलर गांधीवादी विचारधाराओं के साथ ही कौन थे? राजेंद्र प्रसाद जी थे। तो जो आइडियोलॉजी महात्मा गांधी जी की थी वही आइडियोलॉजी आपको Dr Rajendra Prasad जी की देखने को मिलेगी। इन्हें बिहार का गांधी भी आप कह सकते हैं या सेकेंड गांधी, सेकेंड गांधी भी Dr Rajendra Prasad जी को कहा जा सकता है। और Dr Rajendra Prasad जी काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर थे महात्मा गांधी जी से, और महात्मा गांधी जी से मुलाकात करने के बाद महात्मा गांधी के हर एक मूवमेंट में, हर एक जो उनने असहयोग आंदोलन या सविनय अवज्ञा आंदोलन या जो भी मूवमेंट की शुरुआत की थी, उन सभी मूवमेंट में Dr Rajendra Prasad जी बिल्कुल सहयोगी थे, बिल्कुल साथ में थे। हम Dr Rajendra Prasad जी की बायोग्राफी को आज डिस्कस करने वाले हैं, तो कॉपी पेन लेकर बैठिएगा। जो भी आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट लगते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, उनको आप नोट डाउन करते जाएंगे, ठीक है। और तब तक आप मुझे कमेंट करके बताइए कि Dr Rajendra Prasad जो कि हमारे देश के पहले राष्ट्रपति थे, इन्हें भारत रत्न सम्मान कब दिया गया, इन्हें कब भारत रत्न सम्मान दिया गया? इस प्रश्न का आंसर आप हमें कमेंट में दीजिए। वीडियो के दौरान आपको इस प्रश्न का आंसर भी डेफिनेटली मिल जाएगा। तो Dr Rajendra Prasad जी हमारे स्वतंत्र भारत के पहले प्रेसिडेंट थे और केवल एकमात्र ऐसे प्रेसिडेंट हैं जिन्होंने दो टर्म, दो टर्म मतलब दो टेन्योर तक राष्ट्रपति के कार्यभार को संभालने का काम किया है। साथ ही साथ आज हमें ये भी सीखना है कि क्या यहाँ पर, अ, डिस्प्यूट्स थे या फिर क्या विचारों की डिफरेंशिएशन थी महा-, अ, Dr Rajendra Prasad जी और पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के बीच में। क्यों पंडित जवाहरलाल नेहरू जी नहीं चाहते थे कि Dr Rajendra Prasad जी, अ, राष्ट्रपति बने। इसके अलावा हमको ये भी जानना पड़ेगा कि जब डिसाइड किया गया कि 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू होगा, तो क्यों Dr Rajendra Prasad जी तैयार नहीं थे कि 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू हो। इसके अलावा Hindu code bill, Hindu code bill के क्यों अगेंस्ट है Dr Rajendra Prasad, इसके ऊपर भी हमें चर्चा करनी है। तो काफी कुछ आपको यहाँ पे सीखने को मिलेगा। आइए हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन।
अगर आज की क्लास की PDF आपको चाहिए है तो हमारी website पे अवेलेबल होगी। website से आप क्लास की PDF ले सकते हैं और एप्लीकेशन से भी आप PDF को ले सकते हैं। एप्लीकेशन पे जब आप जाएंगे तो आपको कंप्लीट कोर्स भी मिलेगा हमारा SSC का, तो SSC का कंप्लीट कोर्स और उसकी टेस्ट सीरीज भी आप परचेस कर सकते हैं। अगर आप पूजा टेन कोड का यूज़ करेंगे तो आपको एडिशनल टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। और साथ ही साथ अगर आपको पूरी की पूरी जो सीरीज़ है, लगभग 25 वीडियो मैं बना चुकी हूँ, ये सीरीज़ आपको पसंद आ रही है, आपका नॉलेज बढ़ रहा है, आपको हमारे जो हिस्टोरिकल फिगर्स हैं उनके बारे में कुछ नया सीखने को मिल रहा है, तो लाइक ज़रूर करेंगे और अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर भी करेंगे। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं biography of doctor Rajendra Prasad ji. तो सबसे पहले early life के बारे में बात करेंगे हम। early life के बारे में के बाद इनकी education पे चर्चा करेंगे। education के बाद एक वकील थे, लॉ की डिग्री इन्होंने की थी। किस तरीके से ये लॉ की डिग्री को त्याग देते हैं, वकालत करना छोड़ देते हैं और फिर हमारा जो इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल चल रहा है उसके साथ कंट्रीब्यूट करना शुरू करते हैं। तो ऐसे तीन फेजेस में हम यहाँ पे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की बायोग्राफी को डिस्कस करने वाले हैं। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इनका जन्म जो है वो सिवान बिहार में होता है तीन दिसंबर 1884 में। तो थर्ड दिसंबर 1884 में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का जन्म होता है और आप देखेंगे इसके ही अगले साल 1885 में INC इंडियन नेशनल कांग्रेस का भी फॉर्मेशन कर दिया जाता है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के फादर का नेम महादेव सहाई होता है और महादेव सहाई जो होते हैं वो पर्शियन स्कॉलर और संस्कृत स्कॉलर होते हैं। तो इनके फादर चाहते हैं कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी भी पर्शियन लैंग्वेज जो है उसकी स्टडी करें और अर्थमेटिक को भी सीखें, तो अलग-अलग जो सब्जेक्ट्स होते हैं उनका ज्ञान डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को मिल सके, इसलिए इनके जो फादर होते हैं महादेव साही, इनको एक ट्यूटर लगा देते हैं और इनके जो ट्यूटर होते हैं मौलावी साहब, मौलवी साहब होते हैं और वो मौलवी साहब इन्हें पर्शियन लैंग्वेज की जानकारी देते हैं, पर्शियन लैंग्वेज सिखाने का काम करते हैं, क्योंकि इनके फादर भी पर्शियन लैंग्वेज के स्कॉलर हैं। तो महादेव साही चाहते हैं कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी जो हैं कि वो भी पर्शियन लैंग्वेज को सीखें। अगर इनकी माता के बारे में बात करें तो कमलेश्वरी देवी इनकी माता का नाम होता है। बहुत ही रिलीजियस महिला होती है, बहुत ही धार्मिक महिलाएं होती हैं और बचपन से ही रामायण की कथा, महाभारत की कहानियाँ डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को सुनाया करती हैं। लेकिन बहुत कम उम्र में जब राजेंद्र प्रसाद जी बहुत छोटे होते हैं तो उनका निधन हो जाता है, उनकी माता का निधन हो जाता है, कमलेश्वरी देवी का निधन हो जाता है। अब छोटा बच्चा तो उसका पालन पोषण कौन करेगा? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की जो बड़ी बहन होती हैं, ओल्डर सिस्टर होती हैं भगवती देवी, भगवती देवी जो होती हैं वो उनका लालन पालन करती हैं, उनका पोषण करती हैं, उनको शिक्षित करने का काम करती हैं, मतलब एक तरीके से उनको देखने का काम उनकी बहन के द्वारा किया जाता है, क्योंकि इनकी माता का निधन हो जाता है जब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी काफ़ी छोटे होते हैं। तो ये कुछ बातें हमने देखी कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी बिहार सिवान से बिलोंग करते थे। तीन दिसंबर अठारह सौ चौरासी में इनका जन्म होता है। इनके फादर का नाम महादेव सहाई होता है, माता का नाम कमलेश्वरी देवी होता है और कमलेश्वरी देवी का निधन होने के बाद उनका लालन पोषण जो है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का लालन पोषण उनकी बड़ी बहन भगवती देवी के द्वारा किया जाता है। अब बात करते हैं स्कॉलर सॉरी education के बारे में। जैसा कि मैंने कहा कि जो इनके फादर थे वो पर्शियन लैंग्वेज और संस्कृत लैंग्वेज के स्कॉलर थे, तो वो चाहते थे कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी पर्शियन लैंग्वेज को सीखें। तो इनिशियल लेवल पे आपने देखा ना, आज तो हमारे देश में जो है वो प्ले स्कूल चलते हैं, बचपन स्कूल चलते हैं, स्कूल में भेज दिया जाता है, या कई बार क्या होता है एक प्राइवेट ट्यूटर रख दिया जाता है घर में कि वो आते हैं और आपको बेसिक नॉलेज देना शुरू करते हैं। तो वैसे ही early life में जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के लिए उनके फादर ने एक प्राइवेट ट्यूटर अपॉइंट कर दिया था और वो आते थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को अर्थमेटिक्स और पर्शियन लैंग्वेज वगैरह सिखाने का काम करते थे। उसके बाद इन्होंने इंग्लिश के जो प्रोफेसर थे उनसे इंग्लिश को भी पढ़ा, इंग्लिश पढ़ी, पर्शियन लैंग्वेज पढ़ी, संस्कृत पढ़ी, तो कई सारे लैंग्वेज को ये जानते थे। अच्छा, हम लोग एक जनरल बात करते हैं, यार वो व्यक्ति तो बहुत इंटेलिजेंट है, उस व्यक्ति का दिमाग तो कंप्यूटर की तरह है, एक बार देख लेता है और दिमाग में सब कुछ छप जाता है। ऐसी हम बातें करते हैं ना लोगों के बारे में, तो आप उन्हें ऐसा भी बोल सकते हैं, इतना बड़ा सेंटेंस बोलने से ज़्यादा आप उनको बोल दें यार तुम्हारा दिमाग तो राजेंद्र प्रसाद जी जैसा है, क्योंकि राजेंद्र प्रसाद जी का जो दिमाग था वो एकदम कंप्यूटर की तरह था। वो एक बार किसी चीज़ को देख लेते थे तो उनके दिमाग में वो चीज़ प्रिंट हो जाती थी। बहुत ही ब्रिलियंट, बहुत ही इंटेलिजेंट स्टूडेंट रहे हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इन्होंने एम ए भी किया है, इन्होंने लॉ लॉ डिग्री भी की है, लॉ में डॉक्टरेट भी किया है और गोल्ड मेडलिस्ट भी रहे हैं। और भले ही फिर बाद में ये इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के साथ जुड़ गए हों और उन्होंने सारी चीज़ों को त्याग दिया हो, अब वकालत करना छोड़ दी हो, ये बात की चीज़ें हैं, लेकिन इनिशियल लेवल पे आप देखेंगे तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद एक बहुत ही शानदार और बहुत ही ब्रिलियंट माइंड के स्टूडेंट रहे हैं। इनका जो इनिशियल education था वो छपरा डिस्ट्रिक्ट स्कूल में हुआ था, ठीक है। और छपरा डिस्ट्रिक्ट स्कूल की जो एलिमेंट्री education है उसको कंप्लीट करने के बाद ये और इनके बड़े भाई महेंद्र प्रसाद, महेंद्र प्रसाद और राजेंद्र प्रसाद दोनों भाई जो है वो टी के घोष एकेडमी जो कि पटना में है वहाँ पर दो साल की स्टडी करने के लिए गए। दो साल की स्टडी करने के बाद इन्होंने जो है वो एंट्रेंस एग्जाम दिया। कहाँ का entrance exam? University of Calcutta. University of Calcutta का इन्होंने एंट्रेंस एग्जाम दिया और टॉप किया, फर्स्ट नंबर पे आए तो टॉप किया। और टॉप जब इन्होंने किया तो इनको स्कॉलरशिप मिली, तो इसलिए इन्हें तीस रुपये पर महीने की जो है पर मंथ की स्कॉलरशिप भी दी जाती थी, क्योंकि इन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा का जो एंट्रेंस एग्जाम था उसमें इन्होंने टॉप किया था, ठीक है। अब यहाँ से ग्रेजुएशन करने के बाद, मतलब थोड़ा बहुत पढ़ाई करने के बाद ये जाते हैं प्रेसिडेंसी कॉलेज। अब देखो जैसे कि आज भी प्रेसिडेंसी कॉलेज बहुत बड़ा है, लेकिन उस दौर में, उस समय प्रेसिडेंसी कॉलेज बहुत ही बड़ा कॉलेज माना जाता था, क्योंकि बहुत ही कम इंडियंस जो हैं वो एडुकेट होते थे, बहुत कम इंडियंस थे जो कॉलेज लेवल तक पहुंचते थे। तो आप देखेंगे प्रेसिडेंसी जो कॉलेज है उससे कई सारे पॉलिटिकल लीडर या बहुत सारे नगीनों ने जो है वो पढ़ाई की है प्रेसिडेंसी कॉलेज से, ठीक है ना। आप अगर देखेंगे अमर्त्य सेन की बात कर लीजिए, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की बात कर लीजिए, सुभाष चंद्र बोस की बात कर लीजिए, तो कई सारे बड़े-बड़े जो नगीने हैं, बड़े-बड़े लोग हैं, उन्होंने प्रेसिडेंसी कॉलेज से पढ़ाई की है। तो 1902 में राजेंद्र प्रसाद जी ने भी इनरोलमेंट किया, कहाँ पर? प्रेसिडेंसी कॉलेज कैलकाटा में।
और वहाँ पर साइंस की पढ़ाई की। देखो ये अर्थमेटिक्स सीख रहे थे, पर्शियन लैंग्वेज सीख रहे थे, इंग्लिश लैंग्वेज सीख रहे थे, अब साइंस की स्टडी कर रहे हैं और अब इन्होंने सोचा यार इकोनॉमी भी पढ़नी चाहिए। इन्होंने सोचा अब इकोनॉमी भी पढ़नी चाहिए, तो इन्होंने एमए किया है इकोनॉमिक्स से 1907 में। अब कॉलेज की लाइफ में, कॉलेज की लाइफ में ही ये एक्टिव हो गए थे और पॉलिटिक्स में धीरे धीरे इन्वॉल्वमेंट होने लगे थे। मतलब जैसे कि इंडियन नेशनल कांग्रेस तो थी, तो इंडियन नेशनल कांग्रेस में यूथ होता है ना, वॉलंटियर बन जाते हैं, तो 1906 में इन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस में एज अ वॉलंटियर काम करना शुरू कर दिया। अब जो कॉलेज था तो उसमें कॉलेज में भी छोटे छोटे ग्रुप्स होते हैं, कॉलेज के भी इलेक्शंस होते हैं, है ना, सारी चीज़ें होती हैं। तो कॉलेज के समय से ही ये एक्टिव हो गए थे और इन्होंने डॉन सोसाइटी और सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी को ज्वाइन किया था। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी वही गोपाल कृष्ण गोखले वाली, तो उस डॉन सोसाइटी और सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी को भी इन्होंने ज्वाइन किया था और उसके भी एक एक्टिव मेंबर की तरह काम कर रहे थे। ठीक है, इतनी चीज़ें। अब 1915 में, 1915 में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अपीयर हुए थे मास्टर इन लॉ करने के लिए, लॉ में मास्टर डिग्री करने के लिए अपीयर हुए यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा में। इस एग्ज़ाम को पास किया और गोल्ड मेडल हासिल किया। तो देखिए यहाँ पर इन्होंने एमए कर लिया इकोनॉमिक्स से और अब मास्टर भी कर लिया है लॉ से, तो एक बैरिस्टर बन गए हैं, एक आप कह सकते हैं वकील बन गए हैं। और जब वकील बन गए तो वकालत करना शुरू करेंगे, वकील बन गए हैं तो वकालत करना शुरू करेंगे। तो 1916 से इन्होंने वकालत का काम शुरू किया। तो ये मेंबर रहे high court of Bihar and high court of Orissa. High court of Bihar और उड़ीसा के जो है वो मेंबर के रूप में इन्होंने वकालत करना शुरू किया था। ठीक है, पटना हाई COURT से इन्होंने अपने करियर की शुरुआत, लीगल करियर की शुरुआत यहाँ पर की थी। इसके बाद इन्होंने इनरोलमेंट लिया डॉक्टरेट इन लॉ में, है ना, मास्टर तो कर चुके हैं लॉ से, अब डॉक्टरेट इन लॉ में इन्होंने एडमिशन लिया और फिर वो पैरेलल में चलती रही। पैरेलल जब स्टडी कर रहे थे तो कई सारे कॉलेजेस में इन्होंने इकोनॉमी पढ़ाने का काम एज अ प्रोफेसर भी काम किया है, है ना। इनकी जो डॉक्टरेट इन लॉ है वो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से 1937 में कंप्लीट हुई। तो बहुत लंबे समय तक जो है इनकी डॉक्टरेट की डिग्री चली और बीच में पैरेलल बहुत सारी चीज़ें इर्द गिर्द हो रही थी क्योंकि गांधी जी से भी मुलाकात हो चुकी थी। इतनी चीज़ें क्लियर है। 1917 में he was selected as a one of the first member of Patna University Senate and Syndicate. तो पटना यूनिवर्सिटी में सीनेट और सिंडिकेट के मेंबर भी बने थे। मतलब एक आप कह सकते हैं कि धीरे धीरे एक्टिव हो रहे थे पॉलिटिक्स में और कॉलेज के पॉलिटिक्स में भी इन्वॉल्व थे। डिफरेंट डिफरेंट सोसाइटी को इन्होंने ज्वाइन कर रखा था और सोशल वर्क में भी काफ़ी एक्टिव थे, एक्टिव थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। इसके अलावा नाइनटीन ट्वेंटीज़ में इन्होंने एडिटर की तरह भी काम किया। जो हिंदी वीकली आता था देश और इंग्लिश बाई वीकली आता था सर्च लाइट, उसमें एडिटर की भूमिका, एडिटर के रूप में भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा काम किया गया है। तो ये इनकी कुछ झलकियाँ थी इनके education से रिलेटेड। अगर हम डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के बारे में बात करते हैं तो एक बहुत अच्छी कहानी मुझे याद आती है। केवल महज 12 साल के थे, क्योंकि उस समय तो बाल विवाह हो जाता था, ऐसा कोई कानून तो था नहीं। तो केवल 12 साल के थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, तब उनकी शादी हो जाती है। और किससे शादी होती है? राजवंशी देवी से इनकी शादी 1896 में होती है। ऐसा जब मैं कहानी पढ़ रही थी, इनकी आत्मकथा पढ़ रही थी, इन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी है जिसका नाम है आत्मकथा।
तो उसमें उन्होंने बताया है कि जब ये 12 साल के थे, महज 12 साल के थे और उनकी शादी हो रही थी, तो शादी मतलब जहाँ इनकी वाइफ रहती थी वहाँ तक बारात ले जानी होती है, तो वो डोली में बारात ले जा रहे थे और वो छोटे से तो थे ही 12 साल की उम्र में, तो वो डोली में ही सो जाते हैं। तो ये कहानी थी, तो किसी को नहीं पता था कि एक व्यक्ति जो अपनी शादी में जा रहा है और डोली में सो गया है और वो कल को देश का राष्ट्रपति बन सकता है। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की फैमिली के बारे में हमने सीखा कि 12 साल की उम्र में इनकी शादी राजवंशी देवी से 1896 में हो जाती है। इनका एक बेटा होता है। इनके बेटे के बारे में क्यों बता रही हूँ, क्योंकि आगे आप देखेंगे, आगे जब आप देखेंगे, जब हम डिफरेंट मूवमेंट्स के बारे में बात करते हैं, जब हम असहयोग आंदोलन के बारे में बात करते हैं, तो असहयोग आंदोलन में क्या किया जाता है, यही किया जाता है ना कि हम सरकार को किसी भी तरीके का सहयोग नहीं देंगे, सरकार कोई भी कानून बनाएगी तो हम उसको बायकॉट करेंगे, हम स्वदेशी को प्रमोट करेंगे। ऐसी चीज़ें तो हो रही थी असहयोग आंदोलन में जो गांधी जी ने 1920 में शुरू किया था, ठीक है। उसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन या कई सारे जो मूवमेंट हुए हैं गांधी जी के, तो उनमें इनका भी रोल अभी हम थोड़ी देर बाद देखेंगे। तो इनका एक बेटा था, राजेंद्र प्रसाद जी का एक बेटा था जिनका नाम है मृत्युंजय प्रसाद, वो भी एक पॉलिटिशियन थे, ठीक है। मृत्युंजय प्रसाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के बेटे हैं। इतनी चीज़ें क्लियर हुई। आइए अब हम बात करते हैं role in fight of freedom, fight for freedom. तो क्या रोल रहा है इनका इंडियन स्ट्रगल में, इंडियन फ्रीडम फाइटिंग में, तो वो हम देख लेते हैं। तो जैसा कि मैंने कहा कि जब वो कॉलेज लाइफ में थे तो कॉलेज लाइफ में ही जो कॉलेज की डिफरेंट सोसाइटीज़ होती हैं और उसमें भी एक एक्टिव मेंबर की तरह काम करना इन्होंने शुरू कर दिया था। और 1906 में एज आ वॉलंटियर इन्होंने ज्वाइन कर लिया था इंडियन नेशनल कांग्रेस को, वॉलंटियर के रूप में हमेशा रहते थे। लेकिन 1911 में, 1911 में, 1911 में इन्होंने परमानेंट जो है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस को ज्वाइन कर लिया था, लेकिन इतने ज़्यादा एक्टिव नहीं थे। एक्टिव कब होते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस में? जब इनकी मुलाकात महात्मा गांधी से होती है। और महात्मा गांधी जी से मुलाकात कब होती है? 1916। 1916 का आप याद रखेंगे तो देखिए आपको मैंने दो घटनाओं के बारे में बताया है। जैसे कि इंडियन नेशनल कांग्रेस था, उसमें दो ग्रुप थे, एक मॉडरेट थे मतलब नरम दल के लीडर, एक एक्सट्रीमिस्ट थे मतलब गरम दल के लीडर, और दोनों के बीच में अच्छा खासा बनती नहीं थी। तो आप लोगों ने 1907 का सूरत स्प्लिट देखा होगा जिसमें गरम दल और नरम दल डिवाइड हो जाते हैं। और वहीं लखनऊ सेशन जो होता है 1916 का, उसमें गरम दल, नरम दल और आपका मुस्लिम लीग सभी कुछ जो है वो कंबाइन हो जाता है। ये बात आपने सुनी होगी, देखी होगी, पढ़ी होगी। सो 1916 का जो लखनऊ अधिवेशन था कांग्रेस का, उस अधिवेशन में महात्मा गांधी जी भी आए हुए थे और उसी अधिवेशन में जो है वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी गए हुए थे। और वहीं 1916 में इनकी मुलाकात महात्मा गांधी जी से लखनऊ सेशन में होती है। और महात्मा गांधी जी देख के ही समझ जाते हैं यार ये बंदा तो बड़ा काम का है, बहुत इंटेलिजेंट बंदा है, है ना, इसको तो हमारे साथ होना चाहिए। तो गांधी जी ने कहा उनसे कि तुमको थोड़ा एक्टिव होना चाहिए इंडियन नेशनल कांग्रेस में, देश की जो स्थिति है उसके लिए तुम्हें भी आवाज़ उठाना चाहिए, पढ़े हुए पढ़े लिखे विद्वान व्यक्ति हो, स्कॉलर हो, डॉक्टरेट की डिग्री कर रहे हो लॉ से, है ना, और वकालत का काम भी कर रहे हो पटना में। तो बिल्कुल यहाँ पर गांधी जी के कहने पर ये एक्टिव हो जाते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस में। और गांधी जी इनको इनवाइट करते हैं कि चलो मैं चंपारण जा रहा हूँ 1917 में, तुम तुम मेरे साथ चंपारण चलो चलो। तो चंपारण जो है वो 1917 की घटना है। और चंपारण कहाँ है? बिहार में ही है। चंपारण जो सत्याग्रह होता है वो क्यों होता है? इंडिगो, जो नील की खेती होती है, तो अंग्रेज कहते हैं कि फसल उगाने की, गेहूं चावल उगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप तो नील की खेती करो, क्योंकि जब नील की खेती होती है तो कपड़ों को कलर किया जाता है, डाई किया जाता है और फिर उन कपड़ों को विदेश में बड़े मार्केट में बेचा जाता है, तो इससे अंग्रेज़ों को फ़ायदा होता है। तो यहाँ पे तीन कठिया सिस्टम था और तीन कठिया सिस्टम के विरोध में चंपारण सत्याग्रह हो रहा था। इसलिए गांधी जी जो है वो चंपारण बिहार जाते हैं और कई दिनों तक चंपारण बिहार में स्टे भी करते हैं और अपने साथ डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को भी ले जाते हैं कि तुम चंपारण में मेरा सहयोग करो। तो यहाँ से दोनों के बीच की जो घनिष्ठ मित्रता है, है ना, घनिष्ठ मित्रता मतलब पंडित जवाहर सॉरी महात्मा गांधी जी और आप कह सकते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, एकदम घनिष्ठ, उन दोनों के बीच में बहुत क्लोजनेस थी। अगर गांधी जी सबसे ज़्यादा किसी को पसंद करते थे तो वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। तो यहाँ से जो है freedom फाइटिंग में या फिर इंडियन नेशनल कांग्रेस में एक एक्टिव मेंबर की तरह काम करना शुरू करते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कब से? चंपारण से। इतनी चीज़ें क्लियर हो गई हैं। तो चंपारण में इन्होंने वॉलंटियर की तरह काम किया, ठीक है। तो the Champaran Satyagraha not only brought him closer to Mahatma Gandhi but also changed the entire course of his life. तो काफ़ी ज़्यादा इस चंपारण में जो गांधी जी की विचारधाराएं थी, गांधी जी का जो काम करने का तरीका था, उससे काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए, काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुए और उसके बाद इनकी लाइफ एकदम चेंज हो गई। और 1920 तक आप देखेंगे इन्होंने डिसाइड कर लिया कि भाई अब तो मुझे वकालत वकालत नहीं करनी है, अब तो मैं केवल इंडिया का जो freedom मूवमेंट चल रहा है उसमें गांधी जी का सहयोग करूँगा। तो महात्मा गांधी जी इतने ज़्यादा इंस्पायर हो जाते हैं कि अपना जो लीगल करियर था ना उसको क्विट कर देते हैं, छोड़ देते हैं, मतलब वकालत करना छोड़ देते हैं और freedom मूवमेंट में कूद जाते हैं। और 1919 में, 1919 में जब जलियांवाला बाग घटना होती है उसके बाद उनका ये निर्णय आता है कि यार देश की हालत वाकई में बहुत ख़राब है, ब्रिटिशर्स बहुत अत्याचार कर रहे हैं और मुझे जो है अपना पूरा जीवन अब है वो वो इंडिया के लिए देना चाहिए, देश के लिए देना चाहिए, ठीक है। तो 1920 में असहयोग आंदोलन शुरू हो जाता है और यहाँ पर गांधी जी कहते हैं कि जो विदेशी वस्तुएं हैं, जो वेस्टर्न education है, वेस्टर्न एजुकेशन इंस्टीट्यूट है, उनका बायकॉट किया जाए। तो यहाँ पर देखिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के बेटे होते हैं जिनके बारे में थोड़ी देर पहले मैंने बताया था, मृत्युंजय प्रसाद। अब वो भी यहाँ पे वेस्टर्न एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में पढ़ाई करते थे। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने अपने बेटे को कहा कि तुम वो पढ़ाई छोड़ दो, उस इंस्टीट्यूट को छोड़ दो और बिहार विद्यापीठ से अपनी बाकी की मतलब ट्रेडिशनल इंडियन मॉडल को फॉलो करते हुए अपनी बाकी की स्टडी को कंप्लीट करो। तो बिल्कुल डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के कहने पर उनके बेटे ने जो वेस्टर्न एजुकेशन इंस्टीट्यूट था उसको छोड़ दिया और बिहार विद्यापीठ जो इंस्टीट्यूट था वहाँ पर मतलब इंडियन स्कूल को, इंडियन कॉलेज को ज्वाइन करके बाकी की स्टडी इन्होंने कंप्लीट की है। मतलब इतने अच्छे व्यक्ति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। एक और घटना याद आ गई है, मैं थोड़ा सा बताती हूँ। देखिए 1962 का दौर था। 1962 में आपको पता है इंडिया चाइना वॉर हो रही थी और इंडिया चाइना वॉर में आपको पता है हमारे देश की हालत उस समय इतनी अच्छी नहीं थी, हमारी इकोनॉमिक कंडीशन इतनी अच्छी नहीं थी, इसलिए देश वालों को कहा गया कि सभी लोग कॉन्ट्रीब्यूट करो, सभी लोग कॉन्ट्रीब्यूट करो। तो तब तक उनकी वाइफ जो थी ना, उनकी भी डेथ हो चुकी थी। 1962 तक जो है उनकी वाइफ की भी डेथ हो चुकी थी। तो उनकी वाइफ के जो गहने थे ना, है ना, उनके वाइफ के जो गहने थे उन्होंने पूरे के पूरे दे दिए थे 1962 की वॉर में, है ना, कि ये देश के काम आ सकते हैं। तो इस तरीके के पर्सनालिटी थे, इस तरीके के वो व्यक्ति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। ठीक है, चलिए अगली बात करते हैं नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट। असहयोग आंदोलन की शुरुआत 1920 में हो जाती है। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी भी असहयोग आंदोलन की शुरुआत या उसकी लीडरशिप संभालते कहाँ पर, बिहार में, क्योंकि बिहार से बिलोंग करते हैं। तो बिहार अगर सेम लैंग्वेज है, हमारे देश का व्यक्ति है, हमारे गाँव का व्यक्ति है, तो आप उसके साथ ज़्यादा कनेक्टिव फील कर पाते हो, राइट। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट की शुरुआत बिहार में की, जो कि गांधी जी को सहयोग करने के लिए किया गया था। इसके अलावा नेशनल कॉलेज, इन्होंने अब लॉ प्रैक्टिस तो छोड़ ही दी थी, and started a national college near Patna in 1921। इन्होंने पटना के पास नेशनल कॉलेज की स्थापना भी की थी, उसकी शुरुआत भी की थी। अब आगे अलग अलग मूवमेंट में गांधी जी के साथ तो जुड़े हुए थे, और फिर गांधी जी शुरू करते हैं सॉल्ट सत्याग्रह, जो आप दांडी मार्च के बारे में पढ़ते हो, मैंने गांधी जी की बायोग्राफी में पूरी चीज़ें डिस्क्राइब की हैं। तो सॉल्ट सत्याग्रह, तो महात्मा गांधी जी का जो सॉल्ट सत्याग्रह था उसमें 1930 में गांधी जी के साथ, गांधी जी के साथ सरोजनी नायडू के अलावा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी, भी साथ में थे। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने सॉल्ट सत्याग्रह की शुरुआत कहाँ पर की थी, नक्श, नक्श पौंड बिहार में। तो बिहार में इन्होंने कानून तोड़ा, नमक बनाया, कानून को तोड़ा और नमक बनाने लगे, नमक बनाने लगे, नमक बना के उसको बेचने लगे, जिससे पैसा भी आए, फंड को भी रेस कर सकें, ठीक है। तो इसके कारण ब्रिटिशर्स ने इनको पकड़ लिया और छः महीने के लिए जेल में डाल दिया। तो बिल्कुल सॉल्ट सत्याग्रह में इन्होंने गांधी जी का सहयोग किया। ये सॉल्ट सत्याग्रह कहाँ से कर रहे थे, बिहार से कर रहे थे। इन्होंने बिहार में नमक बनाना शुरू किया और जिससे फंड रेज हो सके तो सॉल्ट को बेचना शुरू किया, जिसके कारण ब्रिटिश गवर्नमेंट ने के द्वारा इनको जेल में डाल दिया गया छः महीने के लिए। तो ये सॉल्ट सत्याग्रह के बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को जेल में डाल दिया गया। फिर उसके बाद क्या होता है, इंडियन नेशनल कांग्रेस में कैसा कंट्रीब्यूशन ये करते। तो 1906 में आपने देख लिया कि वॉलंटियर बने थे, फिर 1911 में परमानेंटली INC को ज्वाइन कर लिया था। 1934 में, 1934 का जो कांग्रेस का सेशन होता है उसकी प्रेसिडेंसी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के पास होती है। और ये सेशन कहाँ हो रहा होता है, बॉम्बे में। तो INC का 1934 का सेशन, तो याद रखेंगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने अपने पूरी लाइफ में दो बार दो बार इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो अधिवेशन होता था ना, उसकी दो बार प्रेसिडेंसी की है। एक बार 1934 में की है और एक बार 1939 में की है। तो दोनों ईयर्स को आपको याद रखना है। तो Bombay session Indian National Congress का होता है 1934 में, उसकी प्रेसिडेंसी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के पास होती है। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को अब अनुभव है कैसे ऑर्गेनाइजेशन को साथ में लेके चलना है, कैसे लोगों को साथ में लेके चलना है और किस तरीके से आपकी कार्य प्रणाली होनी चाहिए, किस तरीके से काम को एग्जीक्यूट करना है। उसके बाद एक बहुत ही फेमस त्रिपुरी क्राइसिस होता है। अगर इंडियन नेशनल कांग्रेस में कई सारी चीज़ें हुई हैं, लेकिन जो एक बहुत फेमस इंसिडेंट हुआ है वो त्रिपुरी क्राइसिस हुआ है। त्रिपुरी का कांड आपको पता ही है, वहाँ पर क्या हुआ था, दो पर्सन थे, एक थे पट्टाभी सीतारमैया और दूसरे पर्सन थे सुभाष चंद्र बोस जी, है ना। तो यहाँ पर इलेक्शन के लिए जो प्रेसिडेंट चुने जाते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के, वो कौन चुने जाते हैं? सुभाष चंद्र बोस जी। और पट्टाभी सीतारमैया जो कैंडिडेट होते हैं वो महात्मा गांधी जी के होते हैं। तो महात्मा गांधी जी इसको अपनी पर्सनल हार समझ लेते हैं, कहते हैं कि पट्टाभी की हार मेरी अपनी हार है। तो उसके बाद सुभाष चंद्र बोस जो है वो इस्तीफा दे देते हैं और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को यहाँ पर त्रिपुरी क्राइसिस के बाद जो है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रेसिडेंट बनाया जाता है। तो ये घटना 1939 की है। तो ये सेकेंड टाइम जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट बनते हैं। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद दो बार इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट हैं, 1934 में और 1939 में। क्लियर। अब बात करते हैं आगे क्विट इंडिया मूवमेंट, मतलब भारत छोड़ो आंदोलन के बारे में। सभी को पता है कि 8 अगस्त को 1942 में महात्मा गांधी जी के द्वारा क्विट इंडिया मूवमेंट की शुरुआत की गई थी, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की गई थी। और अगले ही दिन मतलब 9 अगस्त को ऑपरेशन जीरो आर के अंतर्गत जितने भी बड़े-बड़े पॉलिटिकल लीडर्स थे उस समय, उन सबको अरेस्ट कर लिया गया था। तो उनमें से डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को भी अरेस्ट किया गया और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी उस समय सदाकत आश्रम में थे और सदाकत आश्रम में जाके ब्रिटिश की आर्मी ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को अरेस्ट किया और अरेस्ट करके इनको बांकीपुर सेंट्रल जेल में डाल दिया और 3 साल तक उन्हें जेल में रखा और 1945 में ये जेल से रिहा हुए। 1942 में अरेस्ट किया, 1945 में इन्हें जेल से रिहा किया गया। जेल से रिहा होने के बाद आप सभी को पता है कैबिनेट मिशन आ गया था और कैबिनेट मिशन के बाद आपको constituent assembly बनानी थी, जिससे कारण आपका मतलब संविधान सभा का गठन करना था। और संविधान सभा का काम क्या होगा? संविधान सभा का काम होगा एक इंटरिम गवर्नमेंट बनाना और भारत के संविधान की रचना करना, है ना, ये बात थी आपको। तो यहाँ पर देखेंगे 1946 में इन्होंने इंटरिम गवर्नमेंट थी जो पंडित जवाहरलाल नेहरू की, उसको ज्वाइन किया। 1946 में जो इंटरिम गवर्नमेंट बनाई गई थी, इंटरिम गवर्नमेंट क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि अभी हमारे देश में इलेक्शन नहीं हुए हैं। हमारे देश में जो इलेक्शन होंगे वो 1951 52 में होंगे और तब परमानेंट एक गवर्नमेंट बनेगी। लेकिन इलेक्शन के पहले की जो गवर्नमेंट है, देश आज़ाद होने के पहले की भी गवर्नमेंट है, इसका नाम है इंटरिम गवर्नमेंट, ठीक है ना। तो, तो एक इंटरिम गवर्नमेंट बनाई गई थी पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा और पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की मिनिस्ट्री मतलब जो पोर्टफोलियो थे उनमें ministry of food and agriculture, minister of food and agriculture जो है वो किसे चुना गया था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के पास minister of food and agriculture का पोर्टफोलियो भी था और इन्होंने एक स्लोगन भी दिया है, grow more food, grow more food. ये स्लोगन किसका है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का है, ठीक है। अब 1946 में क्या हुआ था? 1946 में अब आपने constituent assembly बनाई, एक संविधान सभा का गठन किया, ठीक है ना। संविधान सभा का गठन क्यों किया जा रहा था? जिससे भारत का भी अपना एक संविधान बन सके। और लगभग 2 साल 11 महीने आप लोग ने पूरा पढ़ा होगा, 18 दिन में हमारा संविधान बन के तैयार हुआ था। तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली बनाई गई। अब इस constituent assembly की अलग-अलग मीटिंग्स होती थी, उसका एक अध्यक्ष था। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को पहला परमानेंट, जो परमानेंट प्रेसिडेंट होता है ना, constituent assembly का इन्हें बनाया गया था।
11 दिसंबर को, ठीक है। In July 1946 when the Constituent Assembly was set up to frame the Constitution of India, he was elected its president. तो संविधान सभा के पहले परमानेंट अध्यक्ष किसे बनाया गया था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को बनाया गया था। इसके अलावा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी अलग-अलग कमेटी के भी चेयरमैन थे, जैसे कि ad hoc committee on national flag, committee on the rule of procedure, finance and staff committee and steering committee. इन अलग-अलग कमेटी के भी चेयरमैन जो थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। तो लगभग टू एंड हाफ ईयर्स में भारत का संविधान बनके तैयार हुआ। अब 26 जनवरी 1950 हमारे इतिहास में काफ़ी इंपॉर्टेंट दिन होता है, क्योंकि इस दिन 26 जनवरी का जो दिन था उस दिन रावी नदी के किनारे तिरंगा फहराया था और पूर्ण स्वराज की बात की थी, देश को आज़ाद कराने की बात की थी। तो 26 जनवरी का अपना एक इंपॉर्टेंस है। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी चाहते थे कि 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू हो, लेकिन जैसा कि आपको पता है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी एक ब्राह्मण थे और एक ट्रेडिशनल ब्राह्मण थे। वो पूजा पाठ पे बिलीव करते थे, वो नक्षत्र तारों पे बिलीव करते थे, ठीक है ना, और कहते थे कि जो पुरानी परंपराएं हैं वो इतने सालों से चली आ रही हैं और उन्हीं परंपराओं को फॉलो करना चाहिए। तो एक बहुत ही ट्रेडिशनल पर्सन थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। और उस दिन 26 जनवरी को जो अश्विनी नक्षत्र था, तो इन्होंने कहा कि नहीं, 26 जनवरी को जो है वो हमारे देश का संविधान लागू नहीं होना चाहिए, वो दिन अच्छा नहीं है। लेकिन यहाँ पे डॉक्टर सॉरी पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का कहना था कि हमारा देश प्रगतिशील है, हमको साइंस और टेक्नोलॉजी की तरफ बात करनी है, हमें तारों को नक्षत्रों को देखना है, लेकिन हमें वो टेलीस्कोप से देखना है, हमें वो टेलीस्कोप से देखना है, हमें अपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट या गोल्स को अचीव करना है, देश का विकास करना है, तो इन सब बातों पे बिलीव नहीं कर सकते, ऐसा पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का कहना था। इसलिए यहाँ पर भी आप देखेंगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी और पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के बीच में थोड़ी सी आपको कहा सुनी ज़रूर देखने को मिलेगी। और इंटरेस्टिंग बात क्या है, कुछ भी होता था ना, दोनों एक दूसरे को लेटर लिखते थे और भेजते नहीं थे, जेब में रख लेते थे। <laughs> तो ऐसा भी आपको इंसिडेंट्स देखने को मिलेंगे। तो 26 जनवरी 1950 को हमारे देश का संविधान लागू कर दिया गया, ठीक है, और उसके बाद इंडिया के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को चुना गया। अब यहाँ पर भी एक कहानी है, सरदार वल्लभ भाई पटेल और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के बीच में भी काफ़ी क्लोजनेस थी, ठीक है ना। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल और कांग्रेस के अलग और लीडर्स चाहते थे कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी जो है वो भारत के राष्ट्रपति के रूप में बने, लेकिन पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का अपना ही एक अलग दबदबा था, है ना, उनकी भी बातों को लोग सुनते थे, उनकी बातों को कभी कोई नकारा भी नहीं करता था। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू चाहते थे कि जो सी राजगोपालाचारी हैं, सी राजगोपालाचारी वो भारत के पहले राष्ट्रपति बने, क्योंकि सी राजगोपालाचारी गवर्नर जनरल भी थे। आपको पता है ना, देश को आज़ाद करने के बाद हमारे देश के पहले इंडियन जो गवर्नर जनरल थे वो सी राजगोपालाचारी थे, राइट। तो वो चाहते थे कि इनको अनुभव भी है, तो सी राजगोपालाचारी के साथ उनकी मित्रता भी अच्छी खासी थी, तो वो चाहते थे पंडित जवाहरलाल नेहरू कि सी राजगोपालाचारी जो है वो भारत के राष्ट्रपति बने।
ठीक है, इतनी चीज़ें। लेकिन फाइनली जब स्पीच दी गई, वोटिंग की गई और सहमति दिखाई गई तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को चुना गया। ठीक है, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हमारे देश के पहले राष्ट्रपति के रूप में चुन लिए गए। तो 1950 में इन्हें चुना गया, उन्नीस सौ बावन में इलेक्शन हुए। इलेक्शन होने के बाद वापस से इन्हें जो है राष्ट्रपति बनाया गया। तो 1962 तक, 1962 तक ये भारत के राष्ट्रपति के रूप में काम किया। लगभग 12 साल तक भारत के राष्ट्रपति या महामहिम के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा काम किया गया है। ठीक है, भारत के पहले राष्ट्रपति रहे और भारत के सबसे लंबे समय तक रहने वाले राष्ट्रपति रहे हैं, जिनको दो टेन्योर के लिए, दो टर्म के लिए इन्हें चुना गया। उन्नीस सौ बासठ में इनका रिटायरमेंट हो जाता है पॉलिटिक्स से, ठीक है, और ये वापस अपनी पब्लिक लाइफ में लौट जाते हैं 1962 में। अब एक देश का राष्ट्रपति है, उसके पास कितनी पावर है आप खुद ही सोच सकते हैं, कितनी सारी फैसिलिटीज़ दी जाती है, है ना। लेकिन उन्होंने किसी भी फैसिलिटी को कोई भी फ़ायदा कभी नहीं उठाया। मतलब जब रिटायरमेंट हो गया उनका पॉलिटिक्स से तो वापस ही अपने सदाकत आश्रम चले गए। ऐसा नहीं कि किसी गवर्नमेंट के बंगलों में रह रहे हैं, सुख सुविधाओं का आनंद ले रहे हैं, नहीं, कभी ऐसा इन्होंने नहीं किया। कि 1962 में रिटायरमेंट के बाद वापस से पटना चले गए और अपनी रिटायर्ड लाइफ को वहाँ पे गुजारने लगे सदाकत आश्रम में। ठीक है, 1962 में इनका जो कंट्रीब्यूशन रहा है हमारे देश को आज़ाद कराने में, तो इसलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इन्हें 1962 में भारत रत्न, जो कि हमारे देश का सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड होता है, भारत रत्न दिया गया 1962 में। तो इसको भी याद आपको रखना है। हमारे देश के पहले राष्ट्रपति को भारत रत्न कब दिया गया? 1962 में दिया गया। फिर 1963 में, उन्नीस सौ तिरसठ में इस सदाकत आश्रम में तो रहते ही थे, वहाँ पर इनका निधन हो जाता है पटना में। ठीक है, जब उनकी उम्र 78 ईयर्स की होती तो 1963 में इनका निधन हो जाता है। तो इनका जन्म कब हुआ था? 1884 में हुआ था और निधन जो है वो 1963 में इनका निधन हो गया और 1962 में इन्हें भारत रत्न सम्मान दिया गया था। इतनी चीज़ें क्लियर है? ठीक है, तो पटना में राजेंद्र प्रसाद जी को याद रखने के लिए, उनको सम्मान देने के लिए राजेंद्र स्मृति संग्रहालय भी पटना में बनाया गया है। डर इतनी चीज़ें। तो ये थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, जिनके बारे में हमने काफ़ी कुछ सीखा। The first president of Republic of India थे। सॉल्ट सत्याग्रह इन्होंने लॉन्च किया था बिहार में। ठीक है, क्विट इंडिया मूवमेंट और सॉल्ट सत्याग्रह के समय इन्हें जेल भी जाना पड़ा था और 1962 में इन्हें भारत रत्न सम्मान भी दिया गया था। तो ये सारी बातें हमने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के बारे में कर ली हैं। अब इनके कुछ पब्लिकेशन है, इनका कुछ वर्क है, वो भी हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले इन्होंने सत्याग्रह एट चंपारण, क्योंकि 1917 में गांधी जी के साथ चंपारण में सत्याग्रह इन्होंने ज्वाइन किया था, तो सत्याग्रह एट चंपारण इन्होंने पुस्तक लिखी है 1922 में। इंडिया डिवाइडेड 1946 में लिखी है। इनकी ऑटोबायोग्राफी, जैसे कि महात्मा गांधी जी की ऑटोबायोग्राफी है ना, सत्य के साथ मेरे अनुप्रयोग, वैसे ही यहाँ पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की भी ऑटोबायोग्राफी जिसका नाम है आत्मकथा, इन्होंने 1946 में लिखी थी।
ठीक है, Mahatma Gandhi and Bihar some reminiscences 1949 में इन्होंने पुस्तक लिखी है। बापू के कदमों में 1954 में इन्होंने ये रचना की है। तो ये सभी रचनाएं जो हैं वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की आपको देखने को मिलेंगी। ठीक है, आई होप आपको पूरी बायोग्राफी समझ में आई होगी, इनके early life के बारे में, अर्ली education के बारे में, किस तरीके से पॉलिटिक्स को ज्वाइन किया, गांधी जी को ज्वाइन किया, फिर आपने देखा किस तरीके से इंडियन नेशनल कांग्रेस में एक्टिवेट हुए, फिर constituent assembly के लिए इन्होंने क्या काम किया, वो सारी चीज़ों को मैंने आपको यहाँ पे कवर करा दिया है एक ही सेशन में। तो एक छोटा सा क्वेश्चन है, constituent assembly was set up under which of the following plan और रिपोर्ट और कमीशन। तो constituent assembly मतलब संविधान सभा का गठन किसके बाद हुआ था? साइमन कमीशन के बाद, कैबिनेट मिशन प्लान के बाद, बेबल प्लान के बाद या नेहरू रिपोर्ट के बाद? तो जो भी आपका सही आंसर है वो आप हमें कमेंट में दीजिएगा और बताइएगा कि सेशन कैसा लगा। हम मिलते हैं ऐसे ही कुछ नए हिस्टोरिकल फिगर की बायोग्राफी को रिव्यू करने के लिए। तब तक अपना ख्याल रखेंगे। Take care and bye bye.